नमस्कार, Suruchi A1 Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं popcorn. बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है popcorn खाना। तो आज हम इसे घर पे बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। आप मेरे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं popcorn. घर पे आसानी से popcorn बनाने के लिए मैंने यहाँ पे Act 2 Classic Salted Popcorn का पैकेट लिया है। यह मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाएगा और यह दस रुपीज़ वाला है। popcorn हम कुकर में बनाएंगे तो सबसे पहले कुकर की जो सीटी है उसे निकाल के लेना है और जो रिंग है उसे भी निकाल के लेना है। कुकर को सबसे पहले प्रीहीट कर लेना है तीन से चार मिनट के लिए और कुकर अच्छे से प्रीहीट हो जाना चाहिए। यहाँ पे मैंने popcorn को जो पैकेट है उसे तोड़ लिया है, आप देख सकते हो। अभी कुकर अच्छे से प्रीहीट हो चुका है, इसमें यह पैकेट डाल देते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब popcorn बनने लगेंगे तब हम इसका ढक्कन लगा लेंगे। तो यहाँ पे यह चटकने लगे हैं और popcorn बनने लगे हैं, तो मैंने ढक्कन लगा लिया है। अभी गैस की फ्लेम हाई है, हम इसे बीच-बीच में ऐसे शेक करेंगे ताकि सभी popcorn अच्छे से फूल जाए और जले नहीं। सभी popcorn एक से दो मिनट में बन जाते हैं और यह जब बनते हैं तो कुकर में से इस तरह से चटकने की आवाज़ आती है। popcorn के चटकने की आवाज़ बंद हो चुकी है। यहाँ पे popcorn रेडी है। गैस बंद कर दिया है मैंने और कुकर को नीचे उतार लिया है। कुकर का ढक्कन खोल लिया है मैंने। यहाँ पे popcorn तैयार है। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से यह बन चुके हैं और सभी popcorn फूल चुके हैं। एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे एक भी popcorn जला नहीं है। इसी वजह से हमें बीच-बीच में शेक करते रहना है ताकि बहुत ही अच्छे से popcorn बन जाते हैं और जलते भी नहीं। तो आज हमने घर पे बहुत ही आसानी से popcorn बनाए हैं और बहुत ही इजीली बन जाते हैं यह एक्टिव popcorn. आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.